सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। जैसा कि सब जानते हैं कि व्याकरण का कारक प्रकरण भाषा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण विषय है। हम अपने व्याख्यानों के माध्यम से कारक संबंधी सूत्रों पर विस्तृत चर्चा कर रहे हैं और उसी संदर्भ में कर्म कारक पर चर्चा की जा रही है। इससे पूर्व के व्याख्यान में मैंने एक सूत्र जो गति बुद्धि प्रत्यवसान शब्द कर्मा कर्मकाणा मणिकर्ता सणौ इस सूत्र पर चर्चा की थी और उसके सूत्र के बाद उस सूत्र पर अनेकों वार्तिक आचार्य कात्यायन ने लिखे हैं, जो कि अपवाद के रूप में लिखे गए हैं। तो उन वार्तिकों पर भी चर्चा करना आवश्यक है, क्योंकि जब तक हम उन वार्तिकों को नहीं देखेंगे और उन वार्तिकों के अनुसार वाक्य रचना नहीं करेंगे तो हमारा वाक्य अशुद्ध ही रहेगा। तो इसलिए अब आगे एक वार्तिक जो आपके सामने है, वो है आदि खाद्य और ना। वास्तव में जो हमारा सूत्र है उसमें कई पद हैं। उसमें सबसे पहला पद है गति, दूसरा है बुद्धि, तीसरा है प्रत्यवसान, चौथा है शब्द कर्म और पांचवा है अकर्मक, जो प्रमुख सूत्र है जिससे संबंधित ये वार्तिक दिए गए हैं। तो उसमें एक पद है प्रत्यवसान, और प्रत्यवसान का अर्थ होता है खाना। तो खाना अर्थ वाली धातुओं का जहाँ प्रयोग होता है, उनका अणिजंत अवस्था में जो कर्ता होता है उन धातुओं का, जब उस वाक्य को हम निजंत प्रयोग करते हैं तो वो कर्ता किस रूप में प्राप्त हो जाता है, तो वो सूत्र के अनुसार उसको हम कर्म के रूप में प्रस्तुत करते हैं। ये पूर्व में इस सूत्र की व्याख्या में हमने देखा, परंतु उस पर ये वार्तिक है कि दो धातुएं यहाँ गिनाई गई हैं, आदि और खाद्य, अद और खाद। तो अद धातु और खाद धातु ये खाना अर्थ वाली धातुएं हैं। अद का अर्थ भी खाना है और खाद धातु का अर्थ भी खाना है। तो यहाँ पर ये वार्तिक ये कहता है कि यद्यपि सूत्र में प्रत्यवसान अर्थ वाले धातुओं का अणिजंत अवस्था का कर्ता णिजंत अवस्था में कर्म हो जाता है, परंतु यदि खाना अर्थ के अध धातु का प्रयोग हो या खाद धातु का प्रयोग हो तो अणिजंत अवस्था का कर्ता कर्म नहीं होता अणिजंत अवस्था में। आपके सामने देखिए उदाहरण है, आदयति खादयति वा अन्नम बटुना। यदि हम इसका अणिजंत अवस्था का वाक्य बनाएं तो ये वाक्य होगा बटु अन्नम अत्ति या खादति, दोनों जो है धातुएं एक साथ ही दी गई हैं। अगर हम इनको पृथक करना चाहें तो एक वाक्य बनेगा बटु अन्नम खादति, एक वाक्य बनेगा बटु अन्नम अत्ति। तो यहाँ पर ये अणिजंत अवस्था का वाक्य है, लेकिन यदि उस बटु, उस ब्रह्मचारी को कोई अन्य व्यक्ति अन्न खाने के लिए प्रेरित करता है तो ये णिच प्रत्ययांत बन जाता है रूप। तो णिच प्रत्यय लगाकर जब हम रूप बनाते हैं तो उस अवस्था में जो बटु है, जो करता है अणिजंत अवस्था का, वो अब करता नहीं रहता, ये अब प्रयोज्य कर्ता बन जाता है और प्रयोजक कर्ता दूसरा जो उसको प्रेरित करता है वो बन जाता है। तो अब प्रश्न ये उठता है कि जब हम इस वाक्य को णिच प्रत्ययांत बनाना चाहते हैं तो यहाँ बटु जो कि करता था, क्योंकि अब वो कर्ता प्रमुख नहीं रहा, प्रमुख कर्ता वो है जो प्रेरित करता है इसको, तो ये प्रयोज्य कर्ता में फिर इसकी कौन सी विभक्ति लगेगी, ये कौन सा कारक बनेगा। तो यदि हम णिजंत रूपों को देखें तो णिच प्रत्यय लगने के बाद ये बटु हमारा ये अनभिहित हो जाता है और अब अनभिहित होने पर इसमें कर्तृकरण उस तृतीया सूत्र द्वारा तृतीया प्राप्त होती है। ये एक सामान्य सूत्र है। जिस भी निजंत अवस्था में वाक्य बना, को बनाते हैं उसमें जो प्रयोज्य कर्ता होता है, अर्थात अणिजंत अवस्था का जो कर्ता होता है वो हमेशा तृतीया विभक्ति में होता है। परंतु ये हमें गति बुद्धि इत्यादि जो सूत्र है उसमें जो धातुएं गिनाई गई हैं उसका जो अणिजंत अवस्था का कर्ता है वही केवल निजंत अवस्था में कर्म के रूप में प्रयुक्त होता है। तो ये सूत्र उसी सूत्र का अपवाद है। इसमें कहा यदि अणिजंत अवस्था में अधातु या खाद धातु का कर्ता हो तो उसको निजंत अवस्था में कर्म नहीं होगा। तो कर्म नहीं होगा तो फिर जो हमारा सामान्य सूत्र है कि वो करण होगा और उसमें तृतीया भक्ति होगी। वो करता है लेकिन उसको तृतीया भक्ति में प्रयोग किया जाएगा, करण नहीं होगा, साधन नहीं बनेगा, रहेगा वो करता ही, लेकिन अनभिहित होने के कारण अनभिहित के अधिकार में कर्तिकरणे उस तृतीया सूत्र आता है, तो इसलिए कर्ता उस कर्ता में तृतीया का प्रयोग होगा। तो इस प्रकार यद्यपि अध धातु और खाद धातु दोनों ही प्रत्यवसान अर्थ वाली हैं, और यदि सूत्र को ही केवल देखें तो यहाँ पर बटु को कर्म होना चाहिए था, परंतु इस वार्तिक से वहां कर्म ना होकर यहाँ तृतीया भक्ति का प्रयोग होगा सामान्य रूप से। अब अगला सूत्र, अगला वार्तिक है भक्षेरहिन सार्थस्य न। अब देखिए इस वार्तिक पर भी अपवाद है।
अब अभी अभी हमने कहा कि आदि खाद्य और ना अधातु और खा धातु, इनका अणिजंत अवस्था का कर्ता अणिजंत अवस्था में कर्म नहीं होगा। और इसमें उन्होंने एक और धातु डाली और उसमें कहा भक्षे हिंसार्थ से नाम, अर्थात यदि भक्ष धातु है, अब भक्ष धातु का भी अर्थ खाना होता है, तो यदि भक्ष धातु है और अहिंसार्थ से और उसका अर्थ हिंसा करना नहीं है, तो उसको भी अणिजंत अवस्था का जो करता है उसको अणिजंत अवस्था में कर्म नहीं होगा। तो अधातु खा धातु इनके साथ भक्ष धातु नहीं लिया है। इसका प्रयोजन यह है कि भक्ष धातु हमेशा ही से अणिजंत अवस्था के कर्ता के निजंत अवस्था में कर्म संज्ञा करता हो, ऐसा नहीं है। उसमें एक अपवाद और दिया कि अहिंसार्थ से, अर्थात भक्ष धातु यदि हिंसा अर्थ वाली नहीं है तभी उसके अणिजंत अवस्था का कर्ता अणिजंत अवस्था में कर्म नहीं होगा। तो ये आपके सामने जैसे उदाहरण है, भक्षयति अन्नम बटुना। तो यहाँ पे यदि हम इस वाक्य को कर्तृ इसको अणिजंत अवस्था में देखें तो बटु यहाँ पे करता है अणिजंत अवस्था में बटु अन्नम भक्षयति। भक्ष धातु चुरादिगण की धातु है, इसलिए यहाँ स्वार्थे णिच प्रत्यय लगता है, तो भक्षयति ही बनता है अणिजंत अवस्था में भी। तो अब इस वाक्य को यदि बटु को कोई और अन्न खिलाता है और भक्ष धातु का प्रयोग किया गया है तो यहाँ पर कर्म ना होकर यहाँ पर क्या हो जाएगा, कर्ता में तृतीया विभक्ति का प्रयोग होगा, प्रयोज्य कर्ता में। तो भक्षयति अन्नम बटुना। अब इस वार्तिक में कहा कि हिंसार्थक यदि ये धातु है, अगर इस धातु का अर्थ हिंसा है तो यहाँ पर कर्म ही होगा। अब कर्म क्यों होगा? क्योंकि ये खाना अर्थ वाली धातु है और खाना अर्थ वाली धातु होने के कारण प्रत्यवसान अर्थ होने से जो सूत्र है, सूत्र में तो प्रत्यवसान अर्थ की धातुओं का अणिजंत अवस्था में जो करता है वो निजंत अवस्था में कर्म ही होता है। तो यहाँ देखिए इन्होंने आपके सामने स्पष्ट किया कि हेतुमत हेतुमत निजंते विधि रीति प्रतिषेधो अप्यण विधावित्ययम सन्निधानात् तद विषय। ये एक बात और जो मैंने अभी आपके सामने स्पष्ट की है कि बटु अन्नम भक्षयति, ये अणिजंत अवस्था का धातु है, क्रिया है, चुरादिगण की होने के कारण यहाँ पर णिच प्रत्यय है, स्वार्थ में णिच। तो ये जो नियम है कि भक्ष धातु का अणिजंत अवस्था का कर्ता अणिजंत अवस्था में कर्म नहीं होता, ये सूत्र, ये जो वार्तिक है, ये केवल इन्हीं धातुओं को जो हेतुमत णिच होते हैं, जैसे हेतुमती च सूत्र द्वारा जहां पर णिच प्रत्यय किया जाता है, णिच विधि की जाती है, वहीं पर ये वार्तिक लागू होगा। जो स्वार्थ णिच से णिच प्रत्यय जहां होता है चुरादि गणीय होने के कारण वहां ये नहीं प्रयुक्त होता। ये इन पंक्तियों का अर्थ है। तो यहाँ पर देखिए, अब हम ये देखेंगे कि अहिंसार्थस्य का कहने का क्या तात्पर्य है। तो यहाँ पे आगे आपके सामने पंक्तियां हैं। देखिए, जो कुछ भी मैंने Sanskrit में आपके सामने पंक्तियां प्रस्तुत की हुई हैं, ये महाभाष्य, काशिका और शब्द कौस्तुभ और सिद्धांत कौमुदी भट्टोजी दीक्षित के, इन सब के आधार पर मैंने आपके सामने जो जो भी प्रमुख हैं उन सबको आपके सामने रखा है। तो यहाँ पे देखिए कहा अहिंसार्थस्य किम, अगर वार्तिक में कहा है कि धातु हिंसार्थक नहीं होनी चाहिए, भक्ष धातु, तो यदि हिंसार्थक है तो प्रस्तुत सूत्र द्वारा यहाँ पे निषेध नहीं होगा कर्म का। तो आपके सामने इसके उदाहरण के रूप में है भक्षयति बलिवरदान सस्यम। तो यहाँ पे देखिए ये वाक्य है और इसको यदि मैं अणिजंत अवस्था में करूं तो बलिवर्धा सस्यम भक्षयन्ति। बलिवर्धा बैलों को कहते हैं, बैल सस्य धान को भक्षयन्ति मीन्स खाते हैं। यहाँ पर देखिए, यदि मैं ये इस वाक्य को णिजंत णिच प्रत्यय लगाकर बताना चाहती हूँ तो यदि कोई व्यक्ति इन बैलों को प्रेरित करता है कि जाकर खेत में जो है सस्य को खाओ, तो ये वास्तव में हिंसा है। खेत में जो अंकुर आदि अभी उगे हुए हैं उनको जबरदस्ती भेजना वहां पे बलपूर्वक खाने के लिए, तो भी हिंसा ही है। इसी को स्पष्ट करते हुए ये पंक्ति है, क्षेत्रस्थानाम अंकुराद्यवस्थायाम यवानाम हिंसा भवति तेषाम अपि चेतनात्, उनमें भी चेतनता है। जगदीश चंद्र बसु ने जो बहुत हमारे को स्पष्ट किया, उन्होंने जो सिद्धांत हमारे सामने प्रस्तुत किया कि पेड़ पौधों में भी प्राण होते हैं, तो यही बात यहाँ पर इन पंक्तियों के माध्यम से हमें पता चलती है कि हमारे प्राचीन जो ऋषि थे, हमारे विद्वान थे, वो ये जानते थे कि इनमें वृक्षों में, पेड़ पौधों में भी चेतनता होती है। इसीलिए यहाँ पर उन्होंने कहा कि यदि अंकुरों को खाने के लिए यदि बैलों को प्रेरित किया जाता है, भेजा जाता है, तो ये भी हिंसा होती है और हिंसार्थक हो जाती है फिर ये भक्ष धातु। तो हिंसार्थक हो जाने के कारण यहाँ पर देखिए भक्षयति बलिवरदान सस्यम, यहाँ पे बलिवरदई ही सस्यम नहीं प्रयुक्त हुआ है। तो इस प्रकार से ये वार्तिक है कि यदि भक्ष धातु हिंसार्थक नहीं है तो इसके अणिजंत अवस्था का कर्ता अणिजंत अवस्था में कर्म नहीं होगा, और अगर हिंसार्थक है तो वो कर्म होगा। तो दोनों के ही उदाहरण आपके सामने मैंने रखे हैं।
अब अगला वार्तिक है, जलपति प्रभृति नाम उपसंख्यानम। अब ये वार्तिक है जलपति प्रभृति नाम, तो जलपति इत्यादि, तो जलपति इत्यादि जो धातुएं हैं उनका उपसंख्यान करना चाहिए, अर्थात उनके अणिजंत अवस्था का कर्ता अणिजंत अवस्था में कर्म होना चाहिए। अब यहाँ पर ये प्रश्न उठता है कि जो सूत्र में शब्द कर्म कहा, शब्द कर्मणाम, शब्द कर्मा कर्मकाणाम, उसमें शब्द कर्म है, अर्थात शब्द कर्म जो धातुएं होती हैं उनके निजंत अवस्था के कर्ता, अणिजंत अवस्था का कर्ता निजंत अवस्था में कर्म होता है। यहाँ पर इसमें जलपति प्रभृति नाम उपसंख्यानम क्यों कहा, तो ये मैंने आपके सामने जब उस सूत्र की व्याख्या की थी तो मैंने आपके सामने शब्द कर्म शब्द के जो अर्थ महाभाष्यकार ने लिए हैं उस पर चर्चा की थी। महा क्योंकि कर्म शब्द दोनों अर्थों में प्रयुक्त होता है, कर्म कर्म के लिए भी और कर्म क्रिया के रूप में भी प्रयुक्त होता है। तो उस स्थिति में शब्द कर्म के दो अर्थ बनते हैं, एक शब्द कर्म यस्य अर्थात शब्द जिनका कर्म है, और दूसरा जो है जिस धातु का शब्द कर्म है, और दूसरा शब्द क्रिया नाम अर्थात वे धातु जो शब्द क्रिया रूप हैं, अर्थात शब्द जिनका व्यापार है, क्रिया है, वैसी धातुएं। तो उस संदर्भ में मैंने आपके सामने कुछ वार्तें, कुछ जो है समस्याएं रखी थी कि यदि हम शब्द कर्म मानते हैं तो हमें कुछ को लेना पड़ेगा, कुछ धातुओं को, कुछ को छोड़ना पड़ेगा, और यदि शब्द क्रिया मानते हैं तो भी हमें कुछ कुछ धातुओं को उसमें जोड़ना पड़ेगा या लेना पड़ेगा। ये मैंने पूर्व व्याख्यान में स्पष्ट किया। परंतु इस समय जो अधिकांशतः वैयाकरण हैं वो शब्द कर्म का अर्थ मानते हैं, शब्द कर्म है जिनका, वे धातुएं जिनका कर्म शब्द है वो अर्थ लिया है, ना कि शब्द क्रिया रूप, शब्द रूप जो क्रिया है वो ऐसी धातुएं। मैं अभी इसके सामने आपके सामने शब्द क्रिया रूप का जो ये उदाहरण है इसको अभी बताते हुए बताती हूँ, परंतु यहाँ मैं ये बताना चाहती हूँ कि वैयाकरण अधिकांशतः शब्द कर्म कारकम ये शाम ते शब्द कर्माणः, ये आपके सामने भी है कि अर्थात जो धातुएं जिनका शब्द कर्म कारक होता है वो ही शब्द कर्मा धातुएं कहलाती हैं। तो न ही न ही कर्तरी कर्म व्यतिहारे इत्यत्र कर्म शब्दः क्रियापरः, ये भी दिया है, काशिकाकार ने भी दिया है, शब्द कौस्तुभ में भी ये दिया गया, बताया गया है कि जो कर्म, कर्तरी कर्म व्यतिहारे, एक एकमात्र यही सूत्र है जिसमें कर्म शब्द का प्रयोग क्रिया अर्थ में किया गया है। अन्यत्र कहीं भी सूत्रों में शब्द इसमें कर्म का प्रयोग क्रिया के लिए नहीं किया गया। तो इसलिए सूत्र में शब्द कर्म शब्द जो है वो शब्द कर्म ये शाम ते यही मानना पड़ेगा। तो उसको मानते हुए ये जो हमारे सामने वार्तिक गिनाया गया है, जलपति प्रभृति न, जलपति भाषते ब्रूते, ये जो हैं, ये धातुएँ गिनाई गई हैं तो इन धातुओं के ये शब्द कर्मा नहीं कहलाएँगी, ये नहीं हो सकती हैं। क्यों? देखिए, हम जब कहते हैं जलपति जलपति में बोलता है, बात करता है तो यहाँ वार्तालाप करता है तो यहाँ पर जब जलपति का प्रयोग है तो ये शब्द क्रिया है। जब बोलना मीन्स बोलना क्रिया करते हैं, तभी हम जलपति कहते हैं। तो बोलना क्रिया रूप है, इसी प्रकार से भाषते भी बोलना क्रिया रूप है। परंतु जब हम कहते हैं वेदम अध्यापयति तो यहाँ पे जो अध्यापयति पढ़ाना है वो उसका कर्म क्या है? वेद, और वेद शब्द रूप है। तो जलपति आदि जो हैं, क्योंकि ये शब्द कर्मा नहीं है, और शब्द कर्मक ना होने के कारण इनको जो सूत्र है उससे इनके कर्म संख्या, संज्ञा नहीं होगी। किसकी? अणिजंत अवस्था के कर्ता की। इसलिए प्रस्तुत वार्तिक देने की आवश्यकता पड़ी। तो ये ध्यान रहिए, रखिएगा कि ये जो जलपति प्रभृति नाम उपसंख्यानम वार्तिक दिया गया है, ये तभी वार्तिक संभव होगा जब शब्द कर्म का अर्थ होगा शब्द कर्म ये शाम ते, क्योंकि जलपति आदि धातुओं का शब्द कर्म नहीं है, इनका कर्म शब्द नहीं है, ये धातुएँ, ये क्रियाएँ ही अपने आप में शब्द रूप हैं। जलपति जब तक मुँह से आवाज़ बोलने नहीं, शब्द नहीं निकलेगा तो जलपति क्रिया जो है वो नहीं हो पाएगी। तो इसलिए क्योंकि इनका अणिजंत अवस्था का कर्ता अणिजंत अवस्था में कर्म होता है भाषा में, तो इसलिए ये अलग से वार्तिक दिया कि यद्यपि शब्द कर्मा नहीं है ये धातुएँ, लेकिन फिर भी इनके भी अणिजंत अवस्था का कर्ता णिजंत अवस्था में कर्म होगा। तो उदाहरण आपके सामने है, जल्पयति धर्मम पुत्रम। इसमें पुत्र को धर्म जल्पयति जो बोल कर बताता है, तो यहाँ पे जल्पयति जो है ये जल्प धातु शब्द कर्म नहीं है, शब्द क्रिया रूप है, परंतु वार्तिक में जलपति का दिया है, इसलिए ये यहाँ पर जो करता है, अगर हम इस वाक्य को अणिजंत अवस्था का वाक्य करते हैं तो पुत्रा धर्मम जलपति, तो यहाँ पे पुत्र करता है जिसको कि यहाँ प्रस्तुत वार्तिक से कर्म हो गया। सूत्र द्वारा नहीं होता, इसलिए वार्तिक देने की आवश्यकता पड़ी। सूत्र द्वारा क्यों नहीं होता? क्योंकि सूत्र में शब्द कर्म का अर्थ है, शब्द कर्म कारक है जिनका। अब इसी प्रकार से देखिए, भाषयति धर्मम पुत्रम देवदत्तः, तो यहाँ पर भी अगर हम इसका अणिजंत अवस्था का वाक्य करते हैं तो पुत्रा धर्मम भाषते, पुत्र धर्म बोलता है, धर्म संबंधी बात करता है। तो भाषते बोलना, बात करना, ये शब्द कर्म नहीं, शब्द क्रिया रूप है। बोलना अपने आप में क्रिया है और वो शब्द रूप क्रिया है। तो इसलिए इसमें जलपति प्रभृति में भाष धातु का भी प्रयोग महाभाष्य में किया है। तो इसलिए यहाँ पर भी जब हम इस वाक्य को णिजंत अवस्था में प्रयुक्त करेंगे तो यहाँ पर पुत्र जो है वो करता है, परंतु इस पुत्र को कोई अन्य देवदत्त प्रेरित करता है धर्म की बात करने के लिए, तो फिर ये प्रयोज्य करता है और इसको कर्म होकर भाषयति धर्मम पुत्रम और देवदत्ता ये प्रयोजक करता है, उसमें प्रथमा होती है। तो ये शब्द कर्म, ये मैंने आपके सामने इसको स्पष्ट कर दिया है कि शब्द ये क्रिया पर है, ये तो एक ही सूत्र में कर्म का प्रयोग किया जिसका अर्थ है क्रिया, इसलिए यहाँ पर सभी वैयाकरणों ने कर्म का अर्थ जो है क्रिया ना लेकर शब्द कर्म कारक है जिनका ऐसा लिया है। तो यहाँ कहा कि अतएव शब्द कर्म अकर, अकर्मकाणाम इत्यस्य शब्दः कर्मकारम येषाम इत्यर्थः, अन्यथा वेदम अध्यापयद विधिम इत्यसिद्धे। तो देखिए, यदि हम शब्द क्रिया मानते हैं तो यहाँ जो ये वाक्य है कि वेदम अध्यापयत विधिम, तो विधि इसको अणिजंत अवस्था में यदि देखते हैं तो विधि वेदम अध्ययित होता है, विधि ने वेद पढ़ा। तो यहाँ पे अध्यापयत जो है, जो हम अणिजंत बनाते हैं, तो ये अध्यापयत कर्म का कर्म है विधि वेद, और वेद शब्द रूप है। तो ये अध्यापयत जो है वो शब्द कर्मक है, और यदि हम ये मानते हैं कि क्रिया अर्थ है इसका कर्म का, तो ये वाक्य जो है ये सिद्ध नहीं हो पाते। तो इस प्रकार से इस वार्तिक में वे धातुएं जिनका अर्थ क्रिया रूप है, शब्द क्रिया है, उनके लिए विशेष रूप से वार्तिक देने की आवश्यकता पड़ी। सभी को मेरा नमस्कार। अगले व्याख्यान में मैं इस पर अन्य वार्तिकों पर आपके साथ चर्चा करूंगी।